मेरा नाम है Neema और मैं स्वागत करती हूँ आपका मेरे चैनल पर। मौसम बड़ा अजीब सा और रखा है आजकल। बच्चों की तबीयत तो ख़राब होएगी भाई। देखो पंखा हम लोग चला रहे हैं, कंबल हम लोग ढक रहे हैं, पी रहे हैं ठंडा पानी और नहा रहे हैं गर्म पानी से, तो भाई समझ में ही नहीं आ रहा बॉडी को कि हो क्या रहा है। तो बच्चों पे इसका सबसे ज़्यादा असर होता है, बच्चों को बहुत जल्दी सर्दी खांसी ज़ुकाम हो जाता है। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ दो सिंपल से तरीके जो मैं अपने बच्चों पे आजमाती हूँ जब भी, भी उन्हें खांसी ज़ुकाम होता है। देखिए दवाइयों की तरफ तो हम जा ही सकते हैं, बट क्यों ना कुछ घरेलू तरीके अपनाएं और उनसे अपने बच्चों की खांसी ज़ुकाम को ठीक कर पाएँ। तो ये दोनों तरीके मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। अगर वीडियो आपके लिए थोड़ा सा भी हेल्पफुल रहे तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा। नुस्खा शेयर करना चाहती हूँ, ये मुझे किसी ने बताया था और ये बहुत काम करता है, छोटे बच्चों पर स्पेशली काम करता है। अब ये दो चार महीने के बच्चों के ऊपर तो मैं नहीं बोलूँगी कि आप उस पर ट्राई करो, बट हाँ मेरे जो बच्चे हैं वो सात साल की मेरी बेटी है और चार साल का मेरा बेटा है, उन दोनों को मैं ये नुस्खे से ट्राई करती हूँ। एक लहसुन की कली आपने लेनी है, वो एक माला सी उसके लिए बना देनी है अपने बच्चे के लिए और यहाँ तक उसके गले में बांध देनी है। इससे क्या होता है ना, इससे जो वो लहसुन की कली होती है ना, लहसुन का जो एक लहसुन की फांक बोलते हैं, कुछ लोग बोलते हैं एक लहसुन की कली, छोटा सा जो लहसुन होता है वो यहाँ पे आपने उसके बांध देना है। उससे क्या फ़ायदा होता है ना, वो जो लहसुन है वो गर्माश करता है और बच्चे का जो भी सारा कफ है वो सारा गल जाता है। तो ये एक बहुत सिंपल सा तरीका होता है। या फिर आप क्या कर सकते हो, एक लौंग और एक काली मिर्च को तवे पे भून लीजिए, जब वो बिल्कुल रोस्ट हो जाए ना, उसका पाउडर बना लीजिए पीस के और शहद में घोल के बच्चे को दे दीजिए। ये भी बच्चे का जो कफ है वो सारा निकाल देता है। तो ये बहुत सिंपल तरीके होते हैं, दवाई वगैरह के चक्कर में ना पड़ के आप इन चीज़ों को ट्राई कर सकते हैं। ये दोनों तरीके मेरे बच्चों पे तो बहुत काम करते हैं, हो सकता है आपके बच्चों पे भी बहुत काम करें। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो अगर आपके लिए थोड़ा सा भी हेल्पफुल रहा है, थोड़ा सा भी, तो आप इस वीडियो को लाइक करोगे, शेयर करोगे। किस टॉपिक पे आप वीडियो देखना चाहते हो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, क्योंकि कई लोग मुझे बोल रहे हैं कि कुछ नया लेकर आओ, कुछ नए टॉपिक लेकर आओ, तो आप मुझे सजेस्ट कीजिए कि आप किस टॉपिक पे वीडियो देखना चाहते हैं। Thank you, thanks for watching.